नमस्का दोश्तों आज आपको मैं चौलाई का साथ बना कर दिखाऊंगे इस वीडियो में चलिए बनाते हैं और देखिए हमने चौलाई है चौलाई को हमने अच्छे से धूल करके और इसको काट करके देखिए इसको रख लिया है इस तरह से और इसके बाद इसको हम बनाए गरम कर लिए इसमें डाल दिए भी इसमें डालेंगे डाख न जया लिए टेल E деньги के लैसन और मर्चा इसमें तुछा लैसन ज्यादा डाले और साथ मेडल दींगी थोड़े सी प्याज प्याज बारी काट करके इसको हम प्याज को हम-afeल्गासा ब्राउन भूण लेंगके प्याज को लेस supports एह हैं इसके पारस में डालेंगे टरंटर एक टमाटर कुछमे काट लियाए और इसमें डाल दिया है इसके उपस्वासा नमक डाल देंगे चॉलाई का साथ इस तरह बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनेगा और सिहत के लिए भी फाइदे मन्द होता है इसमें नमक डाल करके भी मिला देंगे इसको हम अब इसके बाद जो हमने चॉलाई काट करके रखा हुआ है इसमें डाल देंगे थोड़ा तहले डालेंगे और इसको थोड़ा सान चला लेंगे तो रहता जो प्याज लहसन है इसको उपर कर लेंगे और मिला देंगे इसमें जिससे जो नीचे से पकड़े ना इसलिए इसको थोड़ा सान चला लेंगे और जो साग है तो वो पानी छोड़ेगा तभी नीचे से नहीं पकड़ेगा जो मिला देंगे तो इसके बाद जो बच्चे हुए साग है उसमें हम डाल देंगे देखे बच्चे हुए साग को हमने इसमें डाल दिया है तो अब इसको हम चलाएंगे नहीं अब इसको हम साग पुरा डाल करके धक देंगे क्योंकि चलाएंगे तो साग नीचे गिर जाएंगे तब इसको ढख देंगे और जब साग पाने छोड़ देगा तब इसको हम चलाएंगे तो देखे साग थोड़ा सा नीचे ब्याठ गया है अब इसको हम चला लेंगे तो लाइक का साथ बियत फाइदे मन्द होता है सेथ के लिए आप जरूर घर पर बनाएं इसको और बहुत लोग बनाते हैं और बोलते हैं अच्छा नहीं बनता है इस तरह से बनाएंगे जरूर अच्छा बनेगा इस तरह से हमने इसको चला देना है और चलाने से होगा जितने भी पानी साग को छोड़ना होगा तो पानी छोड़ देगा और अच्छे से साग गल जाएगा तो इसको हम बीच बीच में चलाते रहना है अब इसको थोड़ा हम और फिर ढख देंगे यानि इसको उठा करके दोदो मिटों पर चलाती रहना है अब हमने देखिए साग को तयार कर लिया है अब ये फिर हम इसको चला कर दिखा दे रहे हैं देखिए हमारे साग अच्छे से पक गए हैं उमीद है आप लोगों को इस पी जुरूर पसंद आई होगी पसंद आई है अब तक हमारे वीडियो में आप लोग बने रहें इसके लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद